Welcome back in kaushik classes. Good evening all. आज का अपना टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन किया था, उसका करेक्टरिस्टिक ड्रॉ किया अपन ने। कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन किया, उसका करेक्टरिस्टिक किया। उन दोनों में एक टर्म आया था अपने पास, early effect. तो आज अपन बताएंगे early effect और बेस विथ मॉड्यूलेशन क्या होता है। देखो क्या होता है, अपन ने क्या किया, ये ब्लॉक डायग्राम देखो। इस ब्लॉक डायग्राम में क्या है, इनपुट जंक्शन किस पे है, फॉरवर्ड बायस पे। आउटपुट जंक्शन क्या है, रिवर्स बायस पे, ठीक है। ये क्या है, डिप्लेक्शन लेयर है, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, ये जो है बेस रीजन है, ठीक है, ये क्या है, बेस रीजन, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, जब रिवर्स बायस वोल्टेज इंक्रीज करते हैं, यानी जब वी सी ई को इंक्रीज करेंगे, वी सी ई को इंक्रीज करेंगे यानी आउटपुट जंक्शन किस पे है, रिवर्स बायस पे। तो रिवर्स बायस पे डिप्लेक्शन लेयर का विड्थ बढ़ता है, डिप्लेक्शन लेयर की चौड़ाई बढ़ जाती है। लेकिन क्या है, कलेक्टर और बेस इन दोनों में डोपिंग जो है बेस की कम होती है, कलेक्टर की ज़्यादा होती है। तो बेस की डोपिंग कम होने के कारण बेस की साइड पेंट्रेशन ज़्यादा होगा। डिप्लेक्शन लेयर का पेंट्रेशन किधर ज़्यादा होगा, बेस की साइड, जिससे क्या होगा, जो इफेक्टिव बेस रीजन है वो कम हो जाएगा, यानी बेस की चौड़ाई कम हो जाएगी। तो बेस की चौड़ाई कम होगी, ये क्या कहलाता है, early effect कहलाता है, ठीक है। अब इसके कारण दो प्रभाव होंगे, कौन कौन से होंगे। नंबर फर्स्ट, जब बेस की चौड़ाई कम होगी तो बेस के अंदर जो रिकॉम्बिनेशन होता है वो कम होगा। रिकॉम्बिनेशन कम होगा तो बेस करंट क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है, बेस करंट रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। सेकंड क्या है, इसके अंदर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट इंक्रीज होगा तो इमीटर करंट क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। यानी early effect के कारण बेस करंट रिड्यूस होती है और इमीटर करंट क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो देखो जो स्लाइड में लिखा वो देखते हैं। इस सर्किट में collector base junction reverse bias पर होती है। जब वी सी बी को बढ़ाया जाता है, देखो ये अपना नॉर्मल वी सी बी है, ठीक है, ये डिप्लेक्शन लेयर है, ठीक है। अब अपन वी सी बी को बढ़ाते हैं तो collector base junction reverse bias पे है, अतः डिप्लेक्शन लेयर का विड्थ इंक्रीज हो जाता है, डिप्लेक्शन लेयर बढ़ेगी। बेस की डोपिंग कलेक्टर रीजन से कम होने के कारण डिप्लेक्शन लेयर की विड्थ बेस की तरफ ज़्यादा बढ़ेगी। देखो ब्लॉक डायग्राम में ये जो डिप्लेक्शन लेयर है ये बेस की साइड ज़्यादा ज़्यादा बढ़ रही है। बेस की साइड ज़्यादा बढ़ने से इफेक्टिव बेस विड्थ यानी बेस की जो इफेक्टिव रीजन है वो कम हो जाएगा, अतः इफेक्टिव बेस विड्थ क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। ये क्या कहलाता है, early effect कहलाता है। तो देखो इसके कारण क्या होता है, इमीटर बेस जंक्शन अनचेंज्ड है। क्यों? क्योंकि वीबी क्या है, सेम है, वीबी को अपन चेंज नहीं कर रहे, ठीक है। अब बेस नैरोइंग, अब जब बेस रीजन नैरो हो गया, बेस की चौड़ाई कम होगी, तो उसके कारण क्या होता है, नंबर वन, बेस रीजन के भीतर लेस रिकॉम्बिनेशन होगा जिससे बेस करंट कम हो जाएगी। सेकंड जो है, बेस में जो चार्ज ग्रेडियंट है वो बढ़ जाएगा जिससे इमीटर करंट क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो ये क्या कहलाता है, early effect, या इसको बेस विथ मॉड्यूलेशन भी बोलते हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना और चैनल को भी।